हेलो दोस्तों, प्रीमियर लीग के बारे में हम बात करेंगे। ये जो मैच होने वाला है B R E versus B U R के दरमियान। इस वीडियो में दोस्तों हम आपके साथ की प्लेयर्स के news, player status, top grand league teams का preview, top class captain vice captain options के बारे में जानकारी देंगे। साथ ही साथ दोस्तों इस मैच जुड़ी कोई भी जानकारी और लाइनअप्स निकलने के बाद final teams free of cost पाने के लिए आप हमसे हमारी टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन हो सकते हो। टेलीग्राम की लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम दोनों टीम्स की रिसेंट परफॉर्मेंस पर एक नज़र डालेंगे और दोनों टीम्स के दरमियान जो अभी तक हेड टू हेड मैच हुए हैं दोस्तों उस पर भी एक नज़र डालेंगे। टोटल अगर देखा जाए last seven head to head matches की, तो last seven head to head match में दोस्तों बी यू आर की जो टीम है इन्होंने चार मैच जीते हैं। वही बी आर ई की अगर हम बात करेंगे इन्होंने सिर्फ एक मैच जीता है और दो मैच दोस्तों ड्रॉन हुए हैं। तो यहाँ पर बी यू आर की टीम आपको दोस्तों आगे देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर रिसेंट मैच की बात करेंगे जो कि इन्होंने लास्ट फाइव फाइव मैच में दोस्तों परफॉर्मेंस दिखाई है, लास्ट फाइव मैच में बी यू आर ने दो मैच जीते हैं, वही बी आर ई ने दोस्तों सिर्फ एक मैच जीता है। पॉइंट टेबल की अगर हम बात करेंगे, पॉइंट टेबल में दोस्तों बी आर ई की टीम आपको आगे देखने को मिलेगी पंद्रहवें नंबर पर, वही ये टीम आपको अठारहवें नंबर पर देखने को मिलेगी। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि दोनों टीम्स पॉइंट टेबल में बहुत ही पीछे है और दोनों टीम्स उतनी स्ट्रॉन्ग टीम्स नहीं है जितनी प्रीमियर लीग में दोस्तों और सारी टीम्स है। फिर भी अगर यहाँ पर देखा जाए तो बी यू आर की टीम थोड़ी सी आपको आगे देखने को मिलेगी। एज ए दोस्तों परफॉर्मेंस, एज ए दोस्तों इनके पास जो प्लेयर्स है उनकी परफॉर्मेंस को देखते हुए हम कह सकते हैं कि बी यू आर की टीम थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे दोस्तों प्लेयर्स और स्टेटस के बारे में, साथ ही साथ आपको टॉप क्लास टीम्स का प्रीव्यू भी दिखाएंगे। प्यारे दोस्तों याद रखना अभी कंटेस्ट ज्वाइन मत करना, ये डेमो टीम्स है, इनको भी कॉपी मत करना, इससे आपका लॉस हो सकता है। वन बाय वन टीम का दोस्तों आपको प्रीव्यू दिखाएंगे और साथ ही साथ प्लेयर स्टेटस और top class captain vice captain जो ऑप्शन है उनके बारे में भी आपको जानकारी देंगे। लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कीजिए, क्योंकि फाइनल टीम्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेंगे जो कि टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो चलिए डालते हैं पहले टीम पर नज़र। इस टीम में दोस्तों दो प्लेयर आपको ऐसे प्लेयर देखने को मिलेंगे जिन पे आपको ज़्यादा भरोसा नहीं करना है। ये दो प्लेयर्स, इनमें दोस्तों चेंजिंग हो सकती है, इस बात को पहले ही मैं बता रहा हूँ कि ये दो प्लेयर्स हो सकता है इनको खेलने का मौका ना मिले, लेकिन फिर भी इनको मैंने पिकअप कर लिया because credit problem दोस्तों थोड़ी सी हो रही थी। लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो तकरीबन गोलकीपर के चांसेस ज़्यादा ही, अगर खेलेगा तो अच्छे चांसेस है इसके खेलने के, इस वाले प्लेयर के थोड़े से कम ही है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर डिफेंडर मिड डिफेंडर सेक्शन में आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे। एम बी है, जे टरकोविस्की, एम सोरेनसन और ई पेनोनॉक है। ये जो चार प्लेयर्स है दोस्तों अच्छे प्लेयर्स है और यहाँ पर आपको एम बी सबसे अच्छा ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसने दोस्तों अभी तक इस लीग में तीन गोल स्कोर किए हैं और साथ ही साथ दोस्तों तीन असिस्ट्स भी स्कोर किए हैं।
और अच्छा ऑप्शन है। बाकी तरीके से भी दोस्तों आपको ये पॉइंट दे सकता है, जैसे कि दोस्तों passes completed, assists, clean sheet, interceptions won, chances created, key passes, वहाँ से भी पॉइंट दे सकता है। सिर्फ गोल करने से दोस्तों पॉइंट नहीं मिलते हैं, बाकी तरीकों से भी दोस्तों पॉइंट मिलते हैं। एक अच्छा ऑप्शन है कैप्टनसी के लिए ग्रैंड लीग में आप इसके साथ जा सकते हो एज ए कैप्टन। वही दोस्तों वाइस कैप्टनसी ऑप्शन की बात करेंगे, यहाँ पर आपको जे ट्रेविस की एक अच्छा ऑप्शन है। इसने भी दोस्तों अभी तक एक गोल किया है, बाकी तरीके से भी आपको ये पॉइंट दे सकता है, assist, shots on target, key passes, clean sheet, interceptions one, एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है वाइस कैप्टनसी के लिए और ये वाला प्लेयर कैप्टनसी के लिए भी ठीक रहेगा। ई, ई पिनॉक की बात करेंगे, ये भी दोस्तों एक आ, ग्रैंड लीग पिक रहेगा, आप चाहो तो इसको कैप्टन ट्राई कर सकते हो, बट मेरे अंदाज से ये कैप्टनसी के लायक नहीं है। यहाँ पर अभी तक इन चार प्लेयर्स में अगर देखा जाए तो ये वाला प्लेयर कैप्टनसी के लिए, ये वाइस कैप्टनसी के लिए ग्रैंड लीग में ठीक रहेगा। वही ये हाईली रिस्की ग्रैंड लीग में आप वाइस कैप्टन या कैप्टन ट्राई कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर मिडफील्डर सेक्शन की। मिडफील्डर सेक्शन में काफ़ी अच्छे प्लेयर्स देखने को मिल जाएंगे। अगर यहाँ पर देखा जाए कैप्टन ऑप्शन तो यहाँ पर एम कॉर्नेट है, सी नॉरगार्ड है, ये दोनों काफ़ी अच्छे हैं जिन पे दोस्तों आप ज़्यादा भरोसा लगा सकते हो। वही अगर सबसे पहले ऑप्शन एन कार सी नॉरगार्ड की बात करेंगे दोस्तों, इसने अभी तक दो गोल इस लीग में स्कोर किए हैं और दो असिस्ट भी स्कोर किए हैं। बाकी तरीके से भी इसने पॉइंट दिए, जैसे कि दोस्तों पासेस, इंटरसेप्शंस, असिस्ट्स, तो अच्छा ऑप्शन है कैप्टनसी के लिए। ये वाला प्लेयर कैप्टनसी के लिए ठीक रहेगा। वही एम कॉरेट की बात करेंगे, एम कॉरेट भी एक अच्छा खासा ऑप्शन है। इसने दोस्तों अभी तक छः गोल इस लीग में स्कोर किए हैं और बाकी तरीके से भी आपको ये पॉइंट गेन करके दे सकता है। तो कुल मिला के यहाँ से ये दो ऑप्शंस कैप्टनसी के लिए ठीक रहने वाले हैं। जे ब्रोविल की बात करेंगे, आप चाहो तो इसके साथ जा सकते हो as a vice captain. D M C Nile की बात करेंगे, ये भी एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेगा, लेकिन दोस्तों सिर्फ वाइस कैप्टनसी के लिए। और अब वी जेनेट की बात करेंगे, वी जेनेट ने भी दोस्तों अभी तक दो गोल स्कोर किए हैं। और लास्ट वाला प्लेयर जो यहाँ पर आपको देखने को मिला है, मिल रहा है, आई टॉनी। आई टॉनी की बात करेंगे दोस्तों, इसने अभी तक सबसे ज़्यादा यहाँ पर अगर देखा जाए इन प्लेयर्स में गोल किए हैं, इसने नाइन गोल स्कोर किए हैं, दो असिस्ट स्कोर किए हैं। एक बढ़िया बेहतरीन ऑप्शन है मेरे अंदाज से अगर आप हेड टू हेड खेलना चाहते हो। हेड टू हेड में दोस्तों इसको आप कैप्टन ट्राई कर सकते हो, इन दो में से किसी को वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। वही अगर आप हंड्रेड मेंबर्स तक खेलना चाहते हो तो आप फिर यहाँ पर दोस्तों टारगेट ट्राई कर सकते हो, यानी दोस्तों अगर आप सोमाली खेलना चाहते हो ग्रैंड लीग में दोस्तों आप कहीं पर भी टारगेट कर सकते हो। दूसरे टीम की बात करेंगे, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लो और बेल की घंटी को भी दबा दो लेटेस्ट ड्रीम इलेवन के वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। उम्मीद करते हैं आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा। यहाँ पर आपको गोलकीपर टॉप ऑप्शन देखने को मिलेगा BUR की तरफ से, ये भी एक अच्छा खासा ऑप्शन है। तकरीबन एवरेज के हिसाब से देखा जाए तीस से ज़्यादा पॉइंट आपको ये स्कोर करके दे सकता है। एम बी को कैप्टन बना दिया जिसने अभी तक तीन गोल तीन असिस्ट स्कोर किए हैं। और वही दोस्तों अगर वाइस कैप्टनसी की बात करेंगे, सी नरगार्ड को बना दिया जिसने अभी तक दो गोल दो असिस्ट स्कोर किए हैं। और यहाँ पर आपको फॉरवर्ड सेक्शन में और एक नया प्लेयर देखने को मिलेगा, ये, ये जो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है इसने दोस्तों अभी तक एम बी मेबोरियो बी मेबोरियो की बात करेंगे, इसने अभी तक तीन गोल तीन असिस्ट दोस्तों स्कोर किए, जो कि यहाँ पर आपको प्लेयर देखने को मिल रहा है। कुल मिला के ये जो दोनों प्लेयर नीचे है, आप इन दोनों को भी कैप्टन ट्राई कर सकते हो, दोनों प्लेयर कैप्टनसी के लायक है। अब बात करेंगे फटाफट दोस्तों यहाँ पर नए प्लेयर्स की जो जो यहाँ पर आ, बाकी टीम्स में लिए हैं। टीम नंबर लास्ट की बात करेंगे, नॉट लीस्ट, इसमें भी दोस्तों सिर्फ तीन डिफेंडर आपको देखने को मिलेंगे, चार है मिडफील्डर, तीन है दोस्तों यहाँ पर फॉरवर्ड फॉरवर्ड सेक्शन में। जे रोड्रिगेज को पिकअप किया है जिसने अभी तक एक गोल किया है, असिस्ट कर सकता है, वही दोस्तों बाकी तरीके से भी आपको पॉइंट दे सकता है। Highly risky grand league team के लिए दोस्तों ये अच्छा पिक रहने वाला है और सी नॉट अच्छा पिक रहेगा, बी अच्छा पिक रहेगा। और ये जो दोस्तों यहाँ पर मैंने पिकअप लिया ये highly risky grand league team है, क्योंकि आप चाहो तो थोड़ा सा एक अच्छा टीम बना सकते हो। छः प्लेयर्स आप कैप्टन वाइस कैप्टन चूज़ कर सकते हो, छः टीम्स अगर आप बनाना चाहते हो, छः टीम्स में दोस्तों ये तीनों ऑप्शन कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे। और यहाँ पर दोस्तों ये वाला प्लेयर ठीक रहेगा। और यहाँ पर और एक क्वेश्चन है दोस्तों जो मैंने आपको बताया था एम कॉर्नेट, यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एम कॉर्नेट, आप उसको भी ले सकते हो, बी को ले सकते हो। और एक प्लेयर आप अपनी मर्ज़ी से लोगे तो तकरीबन उनमें से छः सात प्लेयर्स में से आप छः कैप्टन बना सकते हो, बाकी वाइस कैप्टन उधर इधर चेंज करके आप बहुत ही बेहतरीन टीम बना सकते हो। फिलहाल दोस्तों आप मुझे यहाँ से दीजिए इजाज़त, हम मिलेंगे टेलीग्राम पे। Bye bye and best of luck.